ओके, नमस्कार, आप सभी लोगों का सेशन में स्वागत है। आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, जिसका नाम है national quantum mission. National quantum mission Bharat का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन है, जिसमें quantum computing, quantum communication और कई चीज़ों को लेकर के भारत एक दुनिया में अग्रणी देश बनने का विचार कर रहा है और उसके लिए जो है वो काम कर रहा है। quantum computing भविष्य में एक अग्रणी भूमिका निभाने वाला है और अगर हम ये कहें कि आने वाले समय में एआई से भी बेहतर काम अगर quantum computing करेगा तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। quantum computing या quantum technology एक ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जिसमें हम भौतिक विज्ञान के क्वांटम फिजिक्स का ब्रांच का उपयोग किया जाता है। जनरली हम लोग जो सामान्य कंप्यूटर यूज करते हैं, क्लासिकल कंप्यूटर यूज करते हैं, जो बिट्स पर आधारित होते हैं, वही जो quantum computing होगी इसके लिए हम लोगों ने इसके लिए जो है वो क्यूबिट्स का उपयोग करेंगे। क्यूबिट्स का जो उपयोग किया जाता है ये वही फिर से हम बताते हैं आपको, जो फिजिक्स की क्वांटम तकनीकी है उसमें superposition of the electron and entanglement of the electron, इसको लेकर के जो है काम किया जा रहा है। सामान्य कंप्यूटर जो हमारे होते हैं, जो गणनाएं करने में कई साल लगा सकते लगाते हैं, वही quantum computing के माध्यम से उन गणनाओं को हम सेकंड में कर सकते हैं। यानी कि 1000, 2000 साल में जो चीजें गणनाएं हो सकती हैं उसको वो सेकंडों में करने की संभावना बन रही है इस quantum computing से। तो इसीलिए हम आज यहां पर बात करने वाले हैं quantum computing के ऊपर। तो राष्ट्रीय quantum mission भारत सरकार लेकर के आई है। भारत का एक, एक महत्वपूर्ण जो है वो महत्वाकांक्षी कार्यक्रम है, जिसके भारत को क्वांटम प्रौद्योगिकी में अग्रणी देशों की पंक्ति में खड़ा करने के लिए शुरू किया जा रहा है। यह मिशन भारत सरकार द्वारा quantum computing, यहां पे आप देख पा रहे होंगे quantum computing, क्वांटम संचार, क्वांटम मेट्रोलॉजी और क्वांटम बेस्ड जो उपकरण होंगे जैसे क्षेत्रों में अनुसंधान, विकास और नवाचार को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से किया जा रहा है। क्वांटम तकनीकी है क्या? तो क्वांटम प्रौद्योगिकी का जो आधार है वो quantum mechanics है, इसके बारे में बात किया था। भौतिकी की वो ब्रांच है जिसमें परमाणु और sub atom and sub atom level को हम क्या करते हैं, उसको व्यवहार में लाने का काम करते हैं, क्वांटमाइज कर देते हैं। क्वांटम लेवल पर हम क्या करते हैं, पदार्थों को लाने का काम करते हैं।
2023 का जो फिजिक्स का नोबेल प्राइज मिला था वो भी आपका क्वांटम फिजिक्स में मिला था कि जो एटो के लिए 10 टू पावर 18 सेकेंड माइनस 18 सेकेंड तक कोई भी पार्टिकल को हम उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसमें होने वाले चेंजेस को हम देख सकते हैं। इसके तहत जो प्रमुख अवधारणाएं व्यक्त की जा रही है वो क्या है आपकी सुपरपोजिशन और क्वांटम इंटेलिजमेंट। सुपरपोजिशन का मतलब क्या होता है कि हम इलेक्ट्रॉन की जो स्पिन होती है उसको हम क्या कर सकते हैं, एक ही अलाइनमेंट में कर सकते हैं, या दोनों इलेक्ट्रॉनों की पोजीशन को हम क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज कर सकते हैं। इंटेलिजेंट में हम लोग क्या करते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन की पोजीशन है, एक क्लॉकवाइज, एक एंटी क्लॉकवाइज, एक एंटी क्लॉकवाइज, एक क्लॉकवाइज, उसको हम क्या कर सकते हैं, उसी अवस्था में यूज करने का काम करते हैं। तो जैसे हम जानते हैं कि हमारे जो सामान्य कंप्यूटर होते हैं वो बाइनरी सिस्टम पर जीरो और वन पे बेस्ड होते हैं, जिसको हम बिट कह देते हैं। वहीं पर quantum computing में हमको एक साथ चार रिजल्ट्स मिलते हैं। दोनों की स्पिन अगर अप स्पिन है, डाउन स्पिन है, एक की अप, एक की डाउन, एक की डाउन, एक की अप, तो चार प्रकार के हमको यहां पर क्या मिलते हैं, रिजल्ट मिलते हैं। सुपरपोजिशन में कण एक ही समय में कई अवस्थाओं में हो सकते हैं, जबकि इंटेंगलमेंट में दो कण आपस में जुड़े रहते हैं, भले ही वो क्या हो, कितनी ही दूरी पर हो। एक अगर कोई कण यहां पे दूरी का कोई संबंध नहीं होता है, जो पार्टिकल होते हैं आपस में एक साथ क्या करते हैं, एक पार्टिकल के अगर हम स्पिन में चेंज करते हैं तो दूसरे पार्टिकल के स्पिन में भी चेंज होगा, वो कितना ही दूर क्यों ना हो। ब्रह्मांड में कितनी ही दूरी पर कोई पार्टिकल अगर है, अगर उनको हमने इंटेलिजेंट थ्री जोड़ा है तो एक इलेक्ट्रॉन या एक पार्टिकल में अगर हम चेंज करेंगे तो दूसरे पार्टिकल में अपने आप वहां पर क्या होगा, चेंज आ जाएगा। ये तकनीक भविष्य में हमें क्या करेगी, कई क्षेत्रों में क्रांतिकारी परिवर्तन ला सकती है, जैसे कि सुरक्षा के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, ऊर्जा के क्षेत्र में और स्वास्थ्य के क्षेत्र में। इसीलिए भारत सरकार जो है वो 2023 में राष्ट्रीय क्वांटम मिशन लेकर के आई है। इसे विज्ञान और प्रौद्योगिकी department of science and technology ministry के द्वारा इसको संचालित किया जाएगा। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग जो है इस, इसको इसने इसको लागू किया है। इसके लिए 2023 से 2031 के लिए एक समय का निर्धारण किया गया है, जिसमें इसमें बताया गया है कि इसका उद्देश्य क्या होगा, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान एवं विकास का जो क्या करना है, एक सीडिंग करनी है, बीजारोपण करना है, उसका हमको न्यूट्रिशन करना है यानी कि पोषण करना है, और हमको क्या करना है, एक मेजरमेंट करना है, जिससे कि हम quantum technology को एक जीवंत और अभिनव पथ की, यानी कि एक प्रकार से हम क्या कर सके, एक इकोसिस्टम क्रिएट कर सकें। भारत में quantum technology का हम एक इकोसिस्टम बनाना चाहते हैं, जिससे कि आत्मनिर्भर भारत, मेक इन इंडिया और इंडिजनाइजेशन के तहत भारत में ही हम क्या करें, quantum technology का विकास कर सकें। अभी तक अगर देखा जाए तो भारत इस मिशन के लॉन्च करने के साथ ही भारत जो है वो America, Austria, Finland, France, Canada और चीन के बाद समर्पित क्वांटम मिशन वाला ये सातवां देश बन चुका है। इसका मतलब यह हो गया कि अभी तक केवल छह देशों के पास ही ये क्वांटम तकनीकी थी। दुनिया में भारत जो है वो सातवां ऐसा देश बन चुका है जिसने जो है क्वांटम तकनीक की तरफ अपना मिशन बढ़ाया है और इस मिशन को लॉन्च किया है। तो एक भारत के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है क्वांटम मिशन को लॉन्च करना। अगर देखा जाए यहां पर तो राष्ट्रीय quantum mission के लिए 2023-24 में 2030-31 तक के लिए 6000 करोड़ से ज्यादा रुपए का जो है यहां पर बजट प्रस्तुत किया गया है। इसके लिए जो है अलॉट किया गया है कि हम National Quantum Mission में 2023 से लेकर के 2031 तक 6000 करोड़ रुपए इस पे खर्च करने हैं। इस क्रम में केंद्रीय मंत्रालय ने 19 अप्रैल 2023 को National Quantum Mission को मंजूरी दी, यानी कि उसको लॉन्च किया गया है। राष्ट्रीय quantum mission के अगर हम उद्देश्य की बात करते हैं तो राष्ट्रीय quantum mission का उद्देश्य जो है वो इसमें हम quantum computing का काम कर सकते हैं, उसका विकास करेंगे, यानी कि जो कंप्यूटर बनाए जाएंगे भविष्य में वो आपके quantum computing पर होंगे। quantum computing में ये बात कही गई है कि अगले पांच वर्षों में 50 से 100 क्यूबिट के कंप्यूटिंग का निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा अगले आठ सालों में हम 50 से 1000 फिजिकल क्वांटम क्यूबिट का जो है हम विकास करेंगे और उससे संबंधित हम कंप्यूटिंग कर बनाने का काम करेंगे। इसमें सुपरपोजिशन और और इंटेलिजेंट नामक तकनीकी का जो है वो क्वांटम तकनीकी का उपयोग किया जाएगा। इसके लिए क्वांटम संचार पे बात हो रही है कि हम क्वांटम संचार करेंगे। क्वांटम संचार सबसे तेज होने वाला संचार प्रणाली है। जितने भी अभी तक संचार के माध्यम हैं उनमें सबसे तेज अगर होने वाला है तो वो क्वांटम संचार है। इसमें भी भारत सरकार ने कहा है कि अगले पांच सालों में या अगले 2031 तक 2000 किलोमीटर तक भारत के अंदर क्वांटम संचार व्यवस्था यानी क्वांटम संचार नेटवर्क बनाने का प्रयास किया जाएगा, उसमें हमको सफलता हासिल करनी है। तो ये काम हमको करना है। ये जो आपके होते हैं क्वांटम क्रिप्टोग्राफी का विकास किया जाएगा, राष्ट्रीय सुरक्षा, बैंकिंग और सरकारी संचार को अधिक सुचारू बनाने के लिए उत्तरदायी होंगे। ये काफी प्राइवेट होते हैं, काफी इनमें प्राइवेसी होती है, इसमें खतरे कम होते हैं। ये चीज यहां पर आपको यूज करनी है। अब बात आती है क्वांटम मेट्रोलॉजी का उपयोग किया जाएगा, जिसमें हम मापन तकनीकों को अत्यधिक सटीकता से विकसित किया जाता है, चाहे वो विज्ञान का क्षेत्र हो, इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, प्रौद्योगिकी के विभिन्न क्षेत्रों में महत्वपूर्ण हो सकता है। ये मिशन उच्च सटीकता वाले सेंसर और उपकरणों के विकास में मदद करेगा। चिकित्सा में, विज्ञान में, अंतरिक्ष अनुसंधान में, इन क्षेत्रों में ये बहुत उपयोगी होने वाला है। साथ ही साथ ह्यूमन रिसोर्स के डेवलपमेंट में भी ये क्वांटम मिशन जो है वो काफी योगदान देने वाला है। राष्ट्रीय क्वांटम मिशन का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी में प्रशिक्षित मानव संसाधन का विकास करना, स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट करना है, जिसका विभिन्न शैक्षिक संस्थानों में क्वांटम प्रौद्योगिकी पर आधारित पाठ्यक्रम शुरू किए जाएंगे। इस क्षेत्र में नए वैज्ञानिक और शोधकर्ताओं को भी तैयार किए जाने का प्रयास किया जा रहा है, जो एक बहुत बड़ी भारत के लिए क्या है, उपलब्धि है। यह मिशन निम्नलिखित को विकसित करने में मदद करेगा। भारत के भीतर 2000 किलोमीटर की सीमा में ग्राउंड स्टेशनों के बीच में उपग्रह आधारित सुरक्षित क्वांटम संचार की व्यवस्था की जा रही है। साथ ही साथ अन्य देशों के साथ लंबी दूरी की जो सुरक्षित क्वांटम संचार की व्यवस्था की जाएगी। 2000 किलोमीटर से अधिक की अंतर इंटर सिटी क्वांटम की विकसित की जाएगी। ये आपको याद रखना है, इंटर सिटी क्वांटम की विकसित की जाएगी और क्वांटम मेमोरी के साथ मल्टी नोड क्वांटम नेटवर्क बनाने का काम किया जाएगा। ये सारे काम जो है यहां पर किए जाने का प्रयास किया जा रहा है। भारत के जो राष्ट्रीय क्वांटम मिशन है, देश को वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी के क्षेत्रों में अग्रणी बनने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में इसको हम देख सकते हैं। अगर देखा जाए तो यह मिशन भारत के वैज्ञानिक अनुसंधानों को नई ऊंचाइयों पर ले जाने का कार्य कर रहा है और देश को क्वांटम युग के लिए तैयार कर रहा है। क्वांटम प्रौद्योगिकी क्वांटम प्रौद्योगिकी के इस विकास से भारत के विभिन्न क्षेत्रों जैसे सुरक्षा, संचार, स्वास्थ्य और अर्थव्यवस्था में बड़ा परिवर्तन लाने की संभावना है।
तो कुल मिलाकर देखा जाए तो हमारा जो quantum mission है, National Quantum Mission, ये भारत सरकार की एक बहुत ही महत्वपूर्ण मिशन है। ये दुनिया के केवल छह देशों के पास है, भारत मात्र एक सातवां देश है जो इस पर काम कर रहा है। इस तकनीक के जुड़ने से जो क्वांटम संचार की व्यवस्था होगी, quantum computing की व्यवस्था होगी, क्वांटम मेट्रोलॉजी की व्यवस्था होगी और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का भी काम क्वांटम तकनीकी से किया जाएगा। तो इसका भविष्य बड़ा उज्जवल है और हम अगर भारत दुनिया में शीर्ष नेतृत्व करना चाहता है, अगर दुनिया के साथ कदम से कदम मिला के चलना चाहता है, तो ऐसी टेक्नोलॉजी को डेवलप करना, साथ ही साथ इंडिजनाइजेशन, आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया को अगर और मजबूत करना है तो इस क्षेत्र में क्वांटम, National Quantum Mission बहुत सराहनीय कदम है और ऐसे तकनीकी का विकास और इसका उपयोग भारत को अग्रणी राष्ट्र बनाने में काफी सहायक प्रदा-, सहायता देगा, काफी मजबूती प्रदान करेगा। तो आज के लिए यही टॉपिक इतना ही था। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को लेकर के आएंगे। तब तक के लिए thanks to all of you, good day.